हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 1 rational number exercise 1H question 14 से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, ये Exercise-1H की सेकंड वीडियो है। स्टूडेंट्स, Exercise-1A से लेकर 1H के Part-1 तक की सभी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहां से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, Exercise-1H में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि क्लास 6 और क्लास 7 बुक RS Aggarwal के सभी चैप्टर्स की वीडियो ऑलरेडी इस चैनल पे अपलोड हो चुकी है। अगर आप क्लास 6 और क्लास 7 बुक RS Aggarwal की चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो इनकी, अ, जो प्लेलिस्ट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर, अ, किसी भी चैप्टर की वीडियो देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, Question 14 है, what should be subtracted from minus three upon five to get minus two. मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग one minus one, uh, minus three upon five में हमें क्या सब्ट्रैक्ट करना चाहिए कि हमें ये मिले। ठीक है स्टूडेंट्स, तो Question 14 है, जैसे जैसे क्वेश्चन है वैसे वैसे हम करेंगे। अब subtracted from minus three upon five, minus three upon five, subtract का साइन क्या होगा, माइनस, और यहाँ पर हमने क्या मान लिया, जो नंबर हमने सब्ट्रैक्ट करना है उसको हम मान लेते हैं एक्स, तो यहाँ पर एक्स लिख दिया, क्या मिलेगा हमें, माइनस टू। अब हम एक्स के टर्म को एक साथ कर लेते हैं और बिना एक्स के टर्म को एक साथ कर लेते हैं, ठीक है ना। तो माइनस एक्स तो यहीं रह गया, यहाँ पर आया माइनस टू और यहाँ पर आके माइनस थ्री अपॉन फाइव है, इधर आकर क्या हो जाएगा, plus three upon five, right. Next step minus x as it is, और यहाँ पर ऐसे में तुम्हारे पास आया फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यहाँ पर फाइव से फाइव कट गया वन, तो यहाँ पर आ गया plus three. Minus x equal to ten में से थ्री लेस किया सेवन अपॉन फाइव, और यहाँ पर जो बिगर नंबर के टेन है इसके साथ माइनस का साइन है तो यहाँ पर माइनस का आएगा। अब देखो बच्चों, यहाँ पर क्या है, माइनस माइनस कट जाएगा आपस में, ठीक है, तो ये प्लस बन गया, तो हमारा आंसर क्या है, सेवन अपॉन फाइव। तो Question 14 की जो करेक्ट आंसर क्या है वो डी में है, सेवन अपॉन फाइव। अब Question 15 करेंगे। Question 15 है, the sum of two rational number is three, minus three sorry, if one of them is minus ten upon three, let the other one. हमने दूसरा नंबर निकालना है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पर तो जैसे अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप है तो आप सीधा डायरेक्ट जैसे आया वैसे लिख सकते हो, ठीक है ना। जैसे मैंने यहाँ पर क्वेश्चन बना दी थी, यहाँ पर आप अगर आपको ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं आता तो आपने लिखना है let the other number x, one number minus ten upon three, sum of two rational number is minus three. अब हमारे पास नंबर क्या है, पहला नंबर का अब हम इक्वेशन बना लेते हैं। पहला नंबर क्या है, माइनस टेन अपॉन थ्री। अब सम बोला है, सम का साइन क्या होता है, प्लस, ठीक है। अब हमने उसको हमने एक्स मान लिया। अब इनका दोनों का सम कितना आया, माइनस थ्री, ठीक है। अब हम x की वैल्यू निकालेंगे, x इस साइड लिखेंगे माइनस थ्री, यहाँ पर माइनस टेन अपॉन थ्री है, यहाँ आकर क्या हो गया, प्लस टेन अपॉन थ्री। अब हमने इसका एलसीएम लिया, थ्री आया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर डिनोमिनेटर में कुछ नहीं तो इसका मतलब यहाँ पर वन है, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको बताया तो इसका मतलब यहाँ पर वन है, ठीक है। अब स्टूडेंट वन के टेबल में जो थ्री है हम डिवाइड करेंगे तो थ्री पे जाएगा और थ्री को हम न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस नाइन। अब थ्री से थ्री कट गया, वन आया तो प्लस टेन आ जाएगा। तो यहाँ पर टेन माइनस नाइन तो माइनस करेंगे, टेन में से नाइन लेस किया वन अपॉन थ्री आया। अब बिगर नंबर टेन है उसके साथ प्लस का साइन है, ठीक है। तो वन अपॉन थ्री जो हमारा राइट आंसर है ये कौन सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो फिफ्टींथ की जो करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। अब बच्चों हम Question 16 करेंगे। Question 16 है which of the following number is in standard form, ठीक है। अब स्टैंडर्ड फॉर्म का क्या मतलब होता है कि वो नंबर जो मतलब कि किसी भी नंबर पे नहीं कट रहे और ऊपर नीचे एक ही नंबर पे कटना चाहिए। जैसे हमारे पास है माइनस ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, देखो अब ये क्या है, आगे कट रहा है, जैसे टू के टेबल कट जाएगा, टू सिक्स ट्वेल्व, टू वन टू, टू थ्री सिक्स। तो इसका मतलब ये क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है। हमने इसमें से कौन बताना है कि कौन सा स्टैंडर्ड फॉर्म है, ठीक है ना, मतलब कि कौन सा ऐसा नंबर है, इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगी, सिक्स अपॉइंट थर्टीन होगी, ठीक है ना, क्योंकि आगे किसी नंबर पे नहीं कटेगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर क्या है, minus forty nine upon seventy one. अब ये देखो यहाँ पर क्या है, सेवन सेवन फोर्टी नाइन तो कट जाएगा, बट सेवेंटी वन तो एक ही नंबर ऊपर नीचे हमने एक ही नंबर में काटना है, तो ये किसी नंबर पे नहीं कट रहा है। एक तो ये होगी हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म, एक सी, ठीक है, ये हमारा बी पार्ट है, और सी को भी देख लेते हैं, माइनस नाइन अपॉन सिक्सटीन। अब बच्चों ये देखो यहाँ पर ये थ्री के टेबल में तो कट रहा है, पर थ्री के टेबल में सिक्सटीन नहीं आता, फिफ्टीन आता है, ठीक है, तो ये ऊपर नीचे एक नंबर भी नहीं कट रहा, तो ये भी हमारी क्या होगी, स्टैंडर्ड फॉर्म होगी। अब डी है twenty eight upon minus one hundred five. अब ये किस पे कट जाएगा, ये सेवन के टेबल कट रहा है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो ये आ गया फोर अपॉन माइनस फिफ्टीन। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो ए पार्ट तो नहीं है, बी डी पार्ट भी नहीं है, क्योंकि ये आगे कट रहे हैं, सिर्फ बी और सी पार्ट है, ये आगे किसी भी उसमें नहीं कट रहे हैं, ठीक है ना, ऊपर नीचे, मतलब कि यही इनकी जो है स्टैंडर्ड फॉर्म है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स Question 16 का हमारा जो आंसर आएगा बी एंड सी आएगा।
ठीक है, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर आपने देखा होगा आंसर में सी ऑप्शन है। देखो कई बुक्स में यहाँ पर क्या है, 70 है। हमारी बुक्स में आप अगर किसी बुक्स में यहाँ पर 70 है तो आपके ये ऊपर नीचे 7 के टेबल में कट जाएगा, सेवन सेवन से फोर्टी नाइन, सेवन टेन से सेवेंटी, तो सिर्फ हमारी सी ऑप्शन रहेगी। बट अगर यहाँ पर 71 है तो 16 का हमारा आंसर आएगा बी एंड सी। ठीक है, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो 16 का हमारा करेक्ट आंसर क्या है, बी एंड सी, क्योंकि यहाँ पर minus forty nine upon seventeen one है, ये भी आगे किसी नंबर पे नहीं कट रहा, तो यही बी और सी है, इनकी यही स्टैंडर्ड फॉर्म है। ठीक है, अब हम Question 17 करें। Question 17 के minus nine upon sixteen multiply eight upon fifteen. पहले तो स्टूडेंट्स ये मल्टीप्लाई करना है तो हम देखेंगे ऊपर नीचे या क्रॉस किस तरह कट रहा है। अब ये देखो एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन। अब ये क्या है, 3 के टेबल में कटेगा, थ्री वन थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। आगे ये ऊपर नीचे किसी भी टेबल पे नहीं कट रहा। देखो ऊपर नीचे और क्रॉस वाइज इस तरह नहीं हम काट सकते, इस तरह हम मल्टीप्लाई करेंगे। हमने जब आंसर को मल्टीप्लाई करना है तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से कितना है माइनस थ्री, और ये यहाँ पर कितना है टू फाइव ज़ा टेन, तुम्हारा आंसर क्या है माइनस थ्री अपॉन टेन आया। और ये कौन सी ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में। तो सेवनटीन्थ की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, ए हो गई। अब स्टूडेंट्स हम Question 18 करेंगे। Question 18 में क्या डिवाइड है, minus five upon nine divide two upon three. ठीक है, अब जब भी Rational Number में इस तरह डिवाइड आ जाए तो हम क्या करेंगे, जो डिवाइड वाली जगह पर हम करेंगे मल्टीप्लाई का साइन, और जो इसके जो बाद वाली जो ये नंबर्स हैं इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री अपॉन टू। अब हम देखें किसी नंबर पे कट रहा है, देखो ऊपर नीचे नहीं कट रहा, यहाँ पर ऊपर नीचे नहीं कट रहा है, पर क्रॉस कट रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन। आगे किसी भी नंबर कट रहा है तो हमने न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर 1 है, माइनस फाइव अपॉन थ्री टू जा सिक्स, तो इसका आंसर क्या आ गया माइनस फाइव अपॉन सिक्स। और ये कौन सी ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में है। तो 18 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। अब बच्चों हम Question 19 करेंगे। Question 19 में क्या दिया हुआ है, एक क्वेश्चन मार्क दे दिया यहाँ पर, यहाँ पर क्या दे दिया, क्वेश्चन मार्क दे दिया माइनस एट अपॉन फिफ्टी। स्टूडेंट जब भी हम ऐसा क्वेश्चन मार्क आया तो हम उसको क्या कर लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक्स मान लिया। ठीक है, अब फोर अपॉन नाइन मल्टीप्लाई, तो इसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो गया। अब इसके एक्स के नीचे कुछ नहीं है डिनोमिनेटर, तो सपोज 1 है यहाँ पर, तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स। जब भी हमने डिवाइड का साइन हो तो उसकी जगह मल्टीप्लाई करेंगे और उसके जो बाद वाली जो नंबर्स होते हैं ना उनका हम रेसिप्रोकल कर देते हैं। अब आ गया माइनस एट अपॉन फिफ्टीन। अब इसका आंसर क्या आ गया four upon nine x equal to minus eight upon fifteen. अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एट नाइन ज़ा माइनस सेवेंटी टू एक्स आ गया और फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी आ गया।
ठीक है बच्चों, अब हम x की वैल्यू निकालनी है तो माइनस एक्स लिखेंगे और यहाँ पर सिक्सटी अपॉन सेवेंटी टू। अब ये कौन से टेबल पे कट जाएगा? वैसे देखो स्टूडेंट्स, मैं ट्वेल्व के टेबल में मुझे आइडिया है कि ये कट जाएगा तो मैं डायरेक्ट ही ट्वेल्व के टेबल में काट दूंगी। अगर आपको दिक्कत आती है तो आप स्टार्टिंग टू से देख सकते हैं, फिर थ्री से देख सकते हैं, ठीक है ना। अब मुझे डायरेक्ट बताया गया ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी होता है और ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या माइनस एक्स है तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, माइनस फाइव अपॉन सिक्स, ठीक है। तो ये कौन सी ऑप्शन में है, Question 19, ये डी ऑप्शन में है, माइनस फाइव अपॉन सिक्स। जो हमारा आंसर है वो हमने यहाँ पर फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो Question 19 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी। अब बच्चों Question 20 है additive inverse of minus five upon nine. देखो एडिटिव इनवर्स का मतलब होता है कि अगर माइनस का साइन साथ में है तो हम उसको पॉजिटिव बना देंगे, ठीक है ना। मतलब अगर हमारे पास नेगेटिव नंबर है तो उसको हम पॉजिटिव बना देंगे, पॉजिटिव नंबर है तो उसको नेगेटिव बना देंगे, वो एडिटिव इनवर्स हो गया, ठीक है। अब माइनस फाइव अपॉन नाइन का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, फाइव अपॉन नाइन, क्योंकि ये नेगेटिव है पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये कौन सी ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है। तो ट्वेंटी की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी। जब Question 21 है reciprocal of minus three upon four. अब थ्री अपॉन फोर का रेसिप्रोकल क्या होगा, यहाँ पर आ जाएगा फोर अपॉन माइनस थ्री। अब बच्चों कभी भी Rational Number में क्या है, माइनस का साइन नहीं होता, तो हम इसको minus one upon minus one से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कितना आ जाएगा, माइनस फोर अपॉन थ्री। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, सी होगी, क्योंकि सी ऑप्शन में माइनस फोर अपॉन थ्री है। अब Question 22 है a rational number between minus two upon three and one upon four. हमने one minus two upon three और वन अपॉन फोर में Rational Number को फाइंड आउट करना है। तो कैसे करते हैं, वन अपॉन टू और इनको हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, minus two upon three plus one upon four, one upon two. अब इनका हमने ऐसे लिया तो ट्वेल्व आ गया। अब थ्री के टेबल में जो ट्वेल्व है फोर पे आएगा, फोर टू ज़ा माइनस एट, और फोर के टेबल में जो ट्वेल्व है वो थ्री पे आता है, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। वन अपॉन टू मल्टीप्लाई, अब एट में से थ्री लेस किया, फाइव अपॉन ट्वेल्व आ गया। अब साइन कौन सा आएगा यहाँ पर, माइनस का आएगा, क्योंकि जो एट है बिगर नंबर है थ्री से, ठीक है, और इसके साथ माइनस का साइन है। अब हम देखेंगे किसी नंबर पे कट रहा है, नहीं कट रहा, तो मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस फाइव आ जाएगा और ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। तो क्या है इसका answer, minus five upon twenty four, और ये कौन सी ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है, ठीक है। तो ट्वेंटी टू की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, डी होगी। अब बच्चों क्वेश्चन है twenty three, the reciprocal of a negative rational number क्या होगा। अब देखो बेटा यहाँ पर क्या था, फोर अपॉन माइनस थ्री था, ठीक है ना। तो इसका जो नेगेटिव रैशनल रेसिप्रोकल क्या होगा, इन्होंने पूछा ना the reciprocal of negative rational number. अब ये नेगेटिव Rational Number है तो इसका क्या हो गया, माइनस फोर अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे आ, मतलब जैसे भी है इसका जो है नेगेटिव में ही आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट है is a positive rational number, ये गलत है, is a negative rational number, तो हमेशा नेगेटिव ही आएगा। ठीक है, मैं एक बार आपको फिर क्लियर कर देती हूँ। जैसे हमारे पास है माइनस एट अपॉन फिफ्टीन, तो इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, माइनस फिफ्टीन अपॉन एट। तो नेगेटिव Rational Number का जो रेसिप्रोकल है हमेशा नेगेटिव होगा। तो 23 की करेक्ट ऑप्शन क्या होगी, बी होगी। बच्चों इसी के साथ ही हमने Exercise-1H के सभी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। आई होप आपको हर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। बच्चों अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम टेस्ट पेपर 1 को सॉल्व करेंगे।